एक पर थीक है लेकिन एक बार अच्छी आदते और जित करो बुरी आदते विसरजद करो अच्छी आदत क्या है हमने अपने गुर्देव से पूँछा अच्छी आदतें क्या हैं पहली अच्छी आदत सब सबसे पहले उठो कितने बजे गड़ी के बजे चार तभी लगोगे पार चार बजे से छे बजे के बीच में उठ जाओ ये अच्छी आदत है दूसरी अच्छी आदत क्या हमेशा सत्त बोलो क्यों सांच बराबर तप नहीं जूंट बराबर पाप जा के हिर्दय सांच है प्रभुता के हिर्दय आप इसलिए पहली अच्छी आदत सुबह जल्दी उठो दूसरी अच्छी आदत सत्त बोलो तीसरी अच्छी आदत माता पिता गुरू अपने से बड़ जनों का सम्मान करो चोथी अच्छी आदत कम बोलो सुनो जादा पांचमी अच्छी आदत अपनी तुलना किसी से मत करो I am the best हाँ हम अपने आपने ही बड़िया है अपनी तुलना किसी से मत करो अगर सफल होना है ये पांचमी अच्छी आदत है छटमी अच्छी आदत क्या छटमी अच्छी आदत है काम को पैंडिंग कम डालो निप्टाओ और साथमी अच्छी आदत किसी का बुरा करना है तो एक दिन बाद करो और किसी इसके साथ अच्छा करना है तो तुरंत करो ताकि बुरा तल्या आए और अच्छाई बनी रहे आटमी अच्छी आदत आटमी अच्छी आदत ये स्वयम संसकारबान होकर दूसरों को भी संसकारबान बनाओ नौमी अच्छी आदत प्रती दिन भगवान के द्वार पर जाकर भगवान को धनबाद दो किस लिए मुझे तुमने मालिक, बहुत कुछ दिया है, तेरा सुख्रिया है, तेरा सुख्रिया है, भगबार को धन्ना बाद दो मुझे तुमने मालिक, बहुत कुछ दिया है, तेरा सुख्रिया है, तेरा सुख्रिया है, भगबार ने क्या क्या दिया? ये जरजात दी है, ये औलाद दी है, ये जरजात दी है, ये औलाद दी है, मुसीबत में हर वक्त, इंदाद दी है, मुझीबत में हर भगत पावा काव इंदाग दे भगवान के सामने सुबह सामने जाकर कि अच्छी आदत में डालो क्या भगवान से कहो तेरा ही दिया मैंने खाया पिया है तेरा ही दिया मैंने आया पिया है तेरा सुपिया है जोर से दोनों हाद दाके बोलो तेरा सुपिया है तेरा सुपिया है मुझे तुमने माली का पहुत कुछ दिया है मुझे आया इसलिए तेरा सुपिया है तेरा सुपिया है तेरा सुपिया है यह नौम ही अच्छी आदर प्रती दिन भगवान को धन्यबाद दो पूछो क्यों पूछो मान लो भगवान तुमको भैंसिया बना देता या घोडा बना देता का होता बंधे होते की नहीं अच्छा मान लो भगवान तुमारी दोनो आखें निकाल कर भेज देता तुम्हें तो दुखी रहते की नहीं रहते भगवान की कितनी कृपा है दौनों आखें दी, दौनों कान दिये, हाथ दिये, इसलिए प्रभू को धन्नबाद दो मुझे तुमने माली करो, बहुत कुछ गिया है, तेरा सुख्या है जो भी आदमी सुखी पाना चायता दिल्ली के पागलो याद रखना आदमी बहुत दुखी है, जिसे जो पाना है और मिलेना तो दुखी रहेगा जिसे जो पाना है और वो प्राप्त हो जाए, तो आदमी सुखी रहता है पर हमारी बात सुनो हो पागलो, पूँछो क्या, भगवान से अब क्या पाना, भगवान ने क्या-क्या नहीं दिया आखों का उप्योग तुम पिक्चर देखने में कर रहे हैं कानों का उप्योग तुम दोनों तरफ बिलूतूत का ठेटा लगा के ढूंचुक कर रहे हैं और गाना सुन रहे फलाना बदनाम हुआ धिकाने के लिए मूँ का उपयोग तुम गालियों के लिए कर ले पैरों का उपयोग तुम उटी सिमला भूमने के लिए कर ले हातों का उपयोग तुम चोरी के लिए कर ले और कहते हो महराज कृपा नहीं हो रही ठटरी के बरे नक कटा का भगवान तेरे घर के अंकल जी है अरे जो दिया है पहले इसी का तो सदपयोग कर आखों से क्या देखो संतों को देखो कानों से क्या सुनो भगवान की कथा को सुनो पैरों से क्या करो तीर्थों में जाओ हातों से क्या करो दोनों हाथ चोड़ कर सब को नमस्कार करो मुख से क्या करो सीता राम जपो पर हम लोग उल्टा उपयोग करते हैं इसलिए परिशान है तेंसन में देखो भाई छोटी गाड़ी में बड़ा टायर लगाओगे तो एबरेज बिगड़ जाएगा हाजी या ना जी इसी प्रकार सरीर का सदपयोग करने की जगए दुरपयोग करोगे तो प्रेसर सरी पर बहुत पड़ेगा अगर अपने तन का सदपयोग करोगे तो टेंसन फिरी रहोगे क्योंकि जब मैंसन भगवान की भग्ती हो जाएगी तो तुम्हें कोई टेंसन नहीं रहेगी सदा अटेंशन में जीते रहोगे